बिंडी की भरवा सबजी तो आपने कई बार बनाई होगी लेकिन बिंडी की गेवली रेसिपी आपने कभी ट्राइए नी की होगी बिल्कुल डिफरेंट है और इतनी चटपटी मसालेदार जब हम कभी शादियों में जाते हैं तो तवा फ्राई वेज़ेबल्स होती है ना उ इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने काटोरी नमकीन लिये कोई भी नमकीन ले लीजिए गाठिया ओ सेव अकसर क्या होता है बारिश के मौसम में नमकीन सील जाती है और हम सोचते है इसका क्या करें तो आज में इसको आई बहुत बढ़िया तरीका आपको बताने वाली ह इस्टी और बढ़िया बिंडी की सबजी बना कर दीगा इसको मैंने एक काटोरी जो है नमकीन ली कोई भी नमकीनों मिक्सी में अच्छे से पीस लेंगे इसी बाद हम एक फ्रैंक पैंड के अंदर सिर्फ एक टेबल स्पून ऑईल गरम करेंगे सरसों का तेल ली है आप चा पैनल को सपोर्ड कीजिए लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा अब इसके अंदर हम डाल देंगे वन फो टीस्पून हींग और एक चम्मच मैंने इसके अंदर धनिया पाउडर डाल दिया है गैस का फ्लेम बिलकुल लो रखना है और लो फ्लेम पर हम मसालो बूल लेंगे उसके बाद जो हमने नमकीन का पाउडर बना के रखा था वह से इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से चला लेंगे इस सरे से क्या होगा यह जो इसमें पाउडर में सूखा पन्था भो भी खताम हो जाएगा और इसमें हलका सा ओयल जाएगा जिसकी वज अगर आपके पास नारियल पाउडर ना हो तो आप छोड़ा सा सुखा नारियल का टुकड़ा लीजिए और उसे मिक्सी में अच्छे से पीस लीजिए वह भी डाल सकते हैं और अगर आपके पास कोई नमकीन ना हो तो उसकी जगे आप आधी कटोरी बेसन जो है उसको भून नमक डाल दिया थोड़ा नमक हमारी नमकीन में भी है तो इसलिए सोस समझ के डालिएगा अब इसमें डाल देंगे सवा चमच यानि एक और वनफोर चमच के लगबग अमचूर पाउडर इससे बहुत ही खटा चटपटा टेस्ट आएगा बस यह कुछ बेसिक मसाले हैं जो पाउडर था यह काफी गरम था तो मसाले अपने आप इसमें भून जाएंगे अब इने ठंडा होने देंगे इतनी देर मैंने क्या किया भिंडी लिया यह 400 ग्राम के लगबग भिंडी है अच्छे से मैंने धो कर पोंच लिया और इसका टॉप और बॉटम पार्ट मैंने न अब कर दो कि अब देर मैंने सारी जुब इसको चीरा लगाया इकनी देर मसाला भी अच्छे से ठंडा हो गया बस हम एक भिंडी लेंगे और इस मसाले को इसके अंदर भरते जाएंगे अभी भी रेसिपी के अंदर बहुत कुछ बाकी है बहुत कम और बहुत कम ऑल में यह स्किपना करें तभी आपको सारे स्टैप समझने भी आएंगे और बहुत बढ़ी है रेसिपी आप घर में तयार कर पाएंगे अगर आपकी घर कोई महमान आया है या तो यह बिना प्याज लैसुन की भिंडी आप घर में बनाकर तयार कर सकते हैं एकदम क्रिस्पी भरवा जो सबको बहुत पसंद आएगी आप मैंने लिए चार-पांच मोटी वैली मिर्चे बड़े अराम से काफी अच्छी तीखी होती है आप भिंडी के साथ ना एक बारी इसको भी भरके बनाईए इतना लाजवाव टेस्ट आया रहा मेरे घर में सबको बहुत पसंद आया और सबने बहुत तारीफ की मुझे खुद को ये भिंडी की सब्ची बहुत जादा अच्छी लगती है और मैं भिंडी का जब भी बनाती हूँ तो कोशिश करती हूँ कि इसी तरह की बिंडी बनाऊ बहुत जादा समय नहीं लगता ये देखिए और ये सारी त्यारी आप मेहमा करेंगे या फुलका या कोई और चीज इतनी दिन में ये भिंडी जो है तवे पर अपने आपी फ्राई होती रहेगी और आपको बिल्कुल राजिस्थानी स्टाइल अचारी भर्वा भिंडी जो की शादियों में अक्सार्ण की जाती है ना उसका फ्लेवर आने वाला है य तरीका क्या होता है कि हम सारी बिंडी एक साथ पलट दे और उसको अलट पलट करके सेखते रहें नहीं आप इसको इस तरह से सेखिए ये बिल्कुल तवा फ्राई बिंडी का आपको टेस्ट देगी और बिल्कुल अलग टेस्ट आएगा अगर आप सबको रेस्पी पसंद को देख पाएं इस तरह से इस मसाले से वैसे तो आप कोई भी सब्जी बना सकते हैं लेकिन बिंडी की सब्जी जो है हो सबको बहुत चटपटी और करारी चाहिए होती है और बिना प्यास के अगर बनानी हो तो यह बहुत अच्छा ऑप्शन है बस अच्छे से दो मिनट त होता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगी इस तरह से सारी बिंडी को हम धीर दीरे चिम्टे की हैल्प से अलट पलट कर देंगे और इन्हें धब कर दो से तीन मिनट पकाएंगे बिंडी में बिल्कुल लेस नहीं आया और उपर से क्रिस्पी लेयर बन गई है जिसकी वज़े तो इसे रात को भरके रख दीजिए और सुबह के समय जब आपको टिफिन की तैयारी करनी हो इतनी देर आप साइट में रोटी बनाएंगे और इतनी देर सापनी नाश्ते के लिए और टिफिन के लिए आपकी सब्जी जो है तब आफ राई बिंडी तैयार हो जाएगी और किसी भी चीज कर इस्तेमाल कीजिए और बो भी नाओ तो भुनी चने की दाल को पीस लीजिए या बेशन बस हमारी यह देखिए जादा पांच निट का टाइम लगाए और एकदम बढ़िया हमारी तवा फ्राई बनकर तैयार है और मसाला देखिए से बिलकूल भी निकल के बाहर ने गिरा और इसी तरह से एक लॉट मैंने तवे के ओपर फ्राई किया है इतनी दियर में साइड में रोटी बना रही थी इतनी दियर में इंडिया जो है न यह फ्राई भी हो गई और घाने खाने में बहुत क्रिस्पी लग रही थी सबको बहुत पसंद आई आप सब अपने घर में ड्राई करें तो कमेंट करके जरूर बताएं कि आपकी घर में सबको कैसी लगी तो चलिए फिर मिलेंगे नई रेसिपी में तब तक आप प्लीज चैनल को लाइक शियर और सब्सक्राइब करते रहिए बैल आइकन प्रेस करते रहिए और मेरी बाकी की रेसिपीस को भी देखते रहिए सारी रेपीस रेसिपीस जो है वो ट्राइड और टेस्टेड हैं आप घर में बनाएंगे तो निराश्नी होंगे बिल्कु साही बनेंगी फिर मिलेंगे नई रेसिपी में तब तक के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया धन्यवाद झाल